Hello everyone, welcome to the Grhinee vlog. तो कहिए कैसे हैं आप सब लोग? I hope you all are doing well. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत ही कमाल के zerocostdiy organizer, जिनका यूज़ करके हम अपने घर को बहुत ही नीट, क्लीन और ऑर्गेनाइज करके रख सकते हैं। और इनको बनाने के लिए कोई पैसे भी खर्च नहीं होते हैं हमारे, बिल्कुल ही घर के वेस्ट मटेरियल से आज इनको हम क्रिएट करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का व्लॉग। तो सबसे पहले बनाने जा रहे हैं हम एक बुक ऑर्गेनाइज़र, और इसके लिए हम यूज़ करेंगे कॉर्नफ्लेक्स के इस खाली बॉक्स का। तो इसके टॉप के जो एक्स्ट्रा पेपर हैं पहले उनको एक सीज़र की हेल्प से कट करके अलग कर दूंगी, और ये मैंने कट कर लिया है। फिर इसके एक साइड के एज को भी हम कट कर देंगे और इसको इस तरह से फोल्ड कर देंगे अंदर की साइड जो पेपर हमने कट किया था, ताकि इसका बेस थोड़ा और स्ट्रॉन्ग हो जाए। इसके बाद हम यूज़ करेंगे एक शादी के पुराने कार्ड का, जो कि मेरे पास पड़ा हुआ था और ये काफ़ी सुंदर भी है, तो बस मैं इसी का यूज़ करने वाली हूँ। तो इसको हम पेस्ट कर देंगे अपने कॉर्नफ्लेक्स के बॉक्स के ऊपर। तो सबसे पहले अप्लाई कर लेते हैं फेविकॉल, और क्योंकि ये पेपर है तो फेविकॉल की हेल्प से ही इजीली चिपक जाएंगे। इसके लिए आपको हॉट ग्लू गन या किसी और चीज़ की स्ट्रॉन्ग एडेसिव की ज़रूरत नहीं है। तो अच्छे से प्रेस करते हुए मैंने इसके फ्रंट पोर्शन को पेस्ट कर दिया। अब मैं इसके बैक पोर्शन पे फेविकॉल अप्लाई कर रही हूँ। और फिर शादी के कार्ड के बैक पोर्शन को अपने ऑर्गेनाइज़र के बैक पोर्शन पे पेस्ट कर देंगे। और फिर इसे एक से डेढ़ घंटे के लिए ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही ड्राई हुआ तो कितना सुंदर ऑर्गेनाइज़र लग रहा है, वो भी बिल्कुल ही zerocostdiy में। और ये बहुत ही सुंदर लग रहा है। चलिए आपको इसमें बुक्स भी ऑर्गेनाइज़ करके दिखाती हूँ। तो इसको मैंने प्लेस कर दिया अपने बच्चों के स्टडी टेबल पर, और इसके अंदर मैं सारी उनकी वर्कबुक वगैरह ऑर्गेनाइज़ कर दूँगी।
और ये देखिए फ्रेंड्स, ये कितना सुंदर लग रहा है और मेरे बच्चों की स्टडी टेबल की कलर थीम से भी ये मैच कर रहा है। और ये बिल्कुल नहीं लग रहा कि हमने किसी शादी के पुराने कार्ड से बनाया है। नेक्स्ट ऑर्गेनाइज़र बनाने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ करूँगी खाली कार्डबोर्ड बॉक्स का, जो कि अक्सर हमें ऑनलाइन जब हम सामान ऑर्डर करते हैं तो हमें मिलता है। तो इसको सबसे पहले मैं इसके टॉप पोर्शन को कट करके अलग कर दूँगी। इसके बाद इसको एक साइड से दो दो इंच छोड़ते हुए इसको हम कट कर लेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको कट कर लिया है। इसके बाद मेरे पास ये एक पेपर है जो कि आपको किसी भी स्टेशनरी या क्राफ्ट शॉप में टेन रुपीज़ में मिल जाता है। तो इसको हम पेस्ट कर देंगे अपने ऑर्गेनाइज़र के ऊपर। तो इसके लिए मैंने ग्लू और वाटर को ऐड करके एक सॉल्यूशन प्रिपेयर कर लिया है, क्योंकि ये पेपर बहुत ही पतला होता है, इसलिए बहुत ही इजीली पेस्ट हो जाता है। इसके लिए आपको ज़्यादा फेविकॉल अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा फेविकॉल और उसमें वाटर ऐड करके एक पतला सा सॉल्यूशन बना लीजिए और उसी से ये इजीली पेस्ट हो जाता है। इसके बाद इसको मैं अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए और कॉर्नर्स जो हैं इसके, उनको सीज़र की हेल्प से कट कर लूँगी ताकि वो इजीली अंदर की साइड फोल्ड हो जाए। और फिर फेविकॉल अप्लाई करते हुए इसको हम पेस्ट कर देंगे। तो जैसा आप वीडियो में देख पा रहे होंगे, इस तरह से मैंने वन पेपर को अच्छे से पेस्ट कर दिया। इसके बाद मैंने एक और पेपर लिया और उसको भी एग्जैक्टली उसी तरह से साइड से कॉर्नर्स को कट करते हुए और इसको भी पेस्ट कर दिया है मैंने। इसके बाद बॉक्स के अंदर जो स्पेस बच गया है, जहाँ पर पेपर पेस्ट नहीं हुआ, उसको मैंने मेज़र कर लिया है और एग्जैक्टली उसी रेशियो में मैं इस पेपर को कट कर लूँगी। और जहाँ जहाँ पेपर पेस्ट नहीं हुआ है वहाँ पर पर फेविकॉल अप्लाई करके और अब अपनी लेयर को, पेपर की लेयर को वहाँ पर भी पेस्ट कर दूँगी।
और ये देखिए, मैंने एक साइड पेस्ट कर दिया है और अब इसको सेकंड साइड भी पेस्ट कर दूँगी और एक थोड़ा सा आगे का पोर्शन रह गया है तो वहाँ पे भी मैंने पेस्ट कर दिया पेपर को। और मैं इसके नीचे बॉटम वाली साइड पे पेस्ट नहीं कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास पेपर थोड़ा कम है। अगर आपके पास एक्स्ट्रा है तो आप नीचे भी पेस्ट कर सकते हैं। इसके बाद जो हमने इसके टॉप पोर्शन को कट करके अलग किया था उसको ले लेंगे और आप चाहें तो सेम कलर के पेपर से इसको कवर अप कर सकते हैं, पर मेरे पास वो पेपर फिनिश हो गया था तो मेरे पास ये एक डिफरेंट पैटर्न का पेपर था तो मैं इसी में उसको रैप रैप ऑन कर रही हूँ। और ये देखिए मेरा बेस भी रेडी है। और अब इसको कार्डबोर्ड में प्लेस कर देंगे ताकि उसका बेस थोड़ा और स्ट्रॉन्ग हो जाए और अगर उसे हम एक से दूसरी साइड कहीं पे मूव करें तो वो टूट ना सके, इसीलिए उसके बेस को थोड़ा स्ट्रॉन्ग बना देंगे। और ये देखिए हमारा DIY cardboard box ready है और ये देखने में बहुत ही प्यारा और सुंदर सा लग रहा है। आई होप आप लोगों को भी पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को अच्छा लगा है तो प्लीज़ जल्दी से मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए। अब थर्ड ऑर्गेनाइज़र बनाने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ इस तरह के कैरी बैग का। जब भी हम शॉपिंग पे जाते हैं या कुछ खाना ऑर्डर करते हैं बाहर से तो इस तरह के शॉपिंग बैग हमें मिलते हैं। तो आज इन्हीं का यूज़ करके हम बनाने वाले हैं एक ऑर्गेनाइज़र। तो सबसे पहले इसकी साइड्स को कट करके अंदर की साइड फोल्ड कर लेंगे। ताकि ये थोड़े से डबल लेयर हो जाएं और जिसकी वजह से ये थोड़े और स्ट्रॉन्ग बन जाएं। आप चाहें तो इसके हैंडल्स को भी रिमूव कर सकते हैं और चाहे तो लगे रहने दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे रिमूव कर दिया है उनको। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी है। और इसको आप मल्टीपर्पज़ यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो किचन में, चाहे अपनी वार्डरोब में, कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं इस कैरी बैग का यूज़ करके भी ऑर्गेनाइज़र बना लूँगी और मेरे ऑर्गेनाइज़र हो चुके हैं रेडी। तो चलिए आपको इनको ऑर्गेनाइज़ करके दिखाती हूँ। और ये मेरी वार्डरोब के नीचे का ड्रॉर है जिसमें मैं अपनी बेडशीट वगैरह रखती हूँ, तो वो बहुत ही मैश हो जाती है। तो आज मैंने इनके कैरी बैग का यूज़ करके ऑर्गेनाइज़र की हेल्प से बहुत ही अच्छे से अपनी सारी बेडशीट को ऑर्गेनाइज़ कर लिया है। और उसके बाद काफ़ी स्पेस भी बच गया है ड्रॉर में।
अब मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक और कैरी बैग का ऑर्गेनाइज़र और ये बहुत ही डिफरेंट होने वाला है। आई होप आप लोगों को भी पसंद आएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे एक कैरी बैग और यहाँ पे हमें कपड़े वाले कैरी बैग का यूज़ करना है, पेपर वाले कैरी बैग का यूज़ नहीं करना। और उसके बाद उसमें जितने भी एक्स्ट्रा हमारे पास कपड़े हैं बच्चों के या कोई कतरन है फैब्रिक्स की, तो उसको इसमें भर देंगे और फिर लेंगे एक कुशन कवर और इस कैरी बैग को उस कुशन कवर के अंदर डाल देंगे। इस तरह से हमारा विद इन टेन मिनट्स बहुत ही कमाल का एक कुशन रेडी हो जाएगा और हमारे घर के जितने भी वेस्ट कपड़े हैं वो भी ऑर्गेनाइज हो जाएंगे और किसी को पता भी नहीं लगेगा कि आपने इस तरह से इसमें कुशन में अपने वेस्ट कपड़ों को ऑर्गेनाइज करके रखा हुआ है। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसको मैंने कर दिया है प्लेस और ये कितना सुंदर लग रहा है और किसी को पता भी नहीं चलने वाला कि अपने घर के वेस्ट कपड़े आपने इसमें भर के रखे हुए हैं। अब मेरा लास्ट ऑर्गेनाइज़र है इस तरह का एक ट्रांसपेरेंट कैरी बैग, जो कि हम अक्सर साड़ी परचेज़ करने जाते हैं और तीन चार साड़ी इकट्ठी परचेज़ करते हैं तो हमें शॉप से इस तरह का एक कैरी बैग मिलता है। और ये ट्रांसपेरेंट होने के कारण आप इसे मल्टीपर्पज़ यूज़ कर सकते हैं, चाहे तो आप इसमें अपनी साड़ी ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं या फिर अंडर स्टोरेज बैग भी यूज़ कर सकते हैं बेड के अंदर। आज मैं इसमें यूज़ अपना स्टोर करने वाली हूँ ब्लैंकेट को। तो इसके अंदर मैंने अपने ब्लैंकेट को डाल दिया है और बहुत ही आसानी से हमारा एक बहुत ही कमाल का ऑर्गेनाइज़र बन के रेडी हो गया है। आप चाहें तो नेक्स्ट टाइम जब शॉपिंग करने के लिए जाएं साड़ियों की तो शॉप वाले भैया से इसको मांग भी सकते हैं, वो बिल्कुल फ्री में ही इसको आपको दे देंगे। आई होप आप लोगों को आज का मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को आज का मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ जल्दी से मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। And thank you for watching.